Okay, so hello everyone, this is Suniljangra, welcome back to the channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। सो, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे do or die topics for class twelfth physics term first exam. Do or die topic का मतलब सिर्फ यही है कि कहीं आपने इन टॉपिक्स को छोड़ा तो नहीं है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। एंड सारे के सारे टॉपिक आपकी NCERT को कवर कर रहे हैं, जो भी इस वीडियो के अंदर मैं आपको चैप्टर वाइज बताने वाला हूँ। एंड जितने भी ये टॉपिक हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ध्यान में रख के बनाए गए हैं, मतलब ढूंढे गए हैं उनसे। सो ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, आसान है। तो बस मैं यही बोलूँगा, अगर आपने इन टॉपिक्स को अभी तक नहीं किया है तो उन्हें करिए, और इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ आपको इन्हीं टॉपिक को करना है, ठीक है। चलिए, so NCERT do or die topics class twelfth physics term first के लिए बात करते हैं। एंड अगर आपको इसका टेलीग्राम, सॉरी, अगर आपको इसका क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो आप Suniljangra सर के नाम से Telegram Channel है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। एंड बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलती है उस Telegram Channel पे। न्यू नोट्स मैं आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ। एंड अभी मैं कैपेसिटेंस के नोट्स अपलोड करने वाला हूँ, ठीक है। किसके नोट्स? कैपेसिटेंस के, ठीक है। चलिए, सो आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। अगर हम एक फैमिली का पार्ट हैं तो क्यों ना हम हर एक जगह जुड़ जाएँ। सो आप अंडरस्कोर सुनील अंडरस्कोर जांगड़ा पर मुझे कनेक्ट करिए एंड वहाँ पर मैसेज भी कर सकते हैं। चलिए, अगर हम बात करें chapter electric charges and field की, देखो जो टॉपिक मैंने सबसे पहले लिखा हुआ है, जो भी टॉपिक मैंने सबसे पहले लिखा हर एक चैप्टर में, तो उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा, मतलब वो ज़्यादा बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में देखा गया है, ठीक है। वो पी वाई क्यू ज़्यादा बार आया हुआ है। ओके, चलिए, सो सबसे पहले इस चैप्टर में इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड में Gauss theorem and its application है। Gauss theorem and its application है। Gauss theorem and its application पे क्वेश्चन कैसा आता है? देखो, डेफिनेशन तो आने से रही, तो न्यूमेरिकल बनता है इनके ऊपर। तो न्यूमेरिकल इन दोनों के एक ऊपर एक साथ बनता है, मतलब गॉस थ्योरम पे और इलेक्ट्रिक फ्लक्स पे। वो पूछता है कि जो फ्लक्स होगा वो कितना होगा अगर चार्ज इतने एनक्लोज हैं या दो चार्ज बाहर रखे हैं, दो अंदर हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई बार वो स्क्वायर ले लेता है या क्यूब ले लेता है, उसके अकॉर्डिंग बताता है कि इसमें से फील्ड इधर जा रहा है और इधर जा रहा है, आप बताइए फ्लक्स कितना होगा। मतलब इस तरह के कुछ क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पे पूछ लिए जाते हैं। अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट टॉपिक की, वो है electric field due to dipole, जिसमें इक्विटोरियल एंड एक्सियल पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। टॉर्क ऑन ए डाइपोल पे क्या टॉपिक बनता है? टॉर्क ऑन ए डाइपोल पे वैसे तो देखो जब थ्योरी पेपर होता था तो डेरिवेशन भी आती थी और न्यूमेरिकल, तो न्यूमेरिकल तो कॉमन सी बात है, अब भी आए, आएगा। सो टॉर्क ऑन ए डाइपोल पे अभी जो क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा कि मैक्सिमम टॉर्क क्या होती है और मिनिमम टॉर्क क्या होती है, ये आप लोगों को यहाँ पे बताना है।
नेक्स्ट होगा इसमें potential energy stored in a dipole, तो ये आपको अच्छे से कर लेना क्योंकि इस पर स्टेबल अनस्टेबल का क्वेश्चन भी पूछा जाता है। किसका? स्टेबल एंड अनस्टेबल का क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि कब ये स्टेबल इक्विलिब्रियम में होगा और कब ये अनस्टेबल में होगा, ठीक है। सो इस तरीके से बात करें next chapter electric potential and capacitance की, तो इसमें भी आपको सिर्फ पांच टॉपिक जो हैं वो ज़्यादा अच्छे तरीके से कर लेने हैं, मतलब बाकी तो करने हैं लेकिन ये बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से कर लेने हैं, जैसे इक्विपोटेंशियल सरफेस और उसकी एप्लीकेशन। इक्विपोटेंशियल सरफेस एंड उसकी एप्लीकेशन पे बहुत बार क्वेश्चन देखने को मिला प्रीवियस ईयर में। मतलब ये लगा लो आप कि इक्विपोटेंशियल क्या होता है, उसके कॉन्सेप्ट, मतलब जैसे कांस्टेंट रहती है potential, change in potential zero रहता है, वर्क डन जीरो रहता है, डिफरेंस जीरो आता है, पोटेंशियल डिफरेंस। तो ये सारी चीज़ें आपको इस टॉपिक से मिलने वाली हैं एंड ये छोटे छोटे क्वेश्चन ही वहाँ पर पूछे जाते हैं। एंड आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस को ड्रॉ करना भी आ जाएगा, क्या करना आ जाएगा, ड्रॉ करना पेपर के अंदर, तो वो सारा कॉन्सेप्ट इसी के अंदर आता है। नेक्स्ट है energy stored in a capacitor, most important topic है, मतलब इस पर क्वेश्चन बनना बहुत आ, मतलब ये लगा लो बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो energy stored in a capacitor. Next आता है effect of dielectric on capacitance की अगर कैपेसिटेंस जो है वो निकालनी है, जब हमने किसी पैरेलल प्लेट के बीच में, जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है उसके बीच में जब हमने डाइलेक्ट्रिक को रख दिया है, मतलब वो पार्शली रखा है या फुली रखा है या फिर उसके अंदर मेटल हमने रख दिया है, तो ये केस आपके सारे यहाँ पर कवर होंगे। कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर बिल्कुल आसान टॉपिक है, लेकिन इस पर क्वेश्चन बनना है, बिल्कुल बनना है। And potential due to dipole, potential due to dipole आप लोगों के पास होता है। एंड इसमें क्या होगा, आपको पता है कि जो पोटेंशियल एट इक्वेटोरियल है वो जीरो होता है, तो आपको एक्सियल और किसी एक एट एनी पॉइंट के लिए करना है। किसके लिए करना है? एट एनी पॉइंट के लिए करना है। सो घबराने की बात नहीं है, आसान है टॉपिक। एक टॉपिक मैंने इसमें लिखा नहीं है जो कि है potential energy of a system of two charges, तो उसके सिर्फ फॉर्मूलाज आप याद कर लीजिएगा, उसके सिर्फ फॉर्मूलाज आप याद कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिल जाएगी। करंट इलेक्ट्रिसिटी में ड्रिफ्ट वेलोसिटी आपको आनी चाहिए, कॉम्बिनेशन ऑफ सेल आपको आनी चाहिए, एंड टेम्परेचर डिपेंडेंस, मतलब rho is equal to M upon N E square tau. सिर्फ इस कॉन्सेप्ट पे बहुत बढ़िया क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी को ध्यान से करना है क्योंकि इसका क्वेश्चन हंड्रेड एंड वन परसेंट पूछा जा सकता है, क्योंकि पिछली बार और या उससे पिछली बार जब भी देखें पिछले दस सालों में तो टेम्परेचर डिपेंडेंस पे क्वेश्चन हर बार पूछा गया है। पोटेंशियोमीटर एंड इट्स एप्लीकेशन होंगी, ठीक है। तो इसका सिर्फ आपको क्या करना है, एक डेफिनेशन पढ़नी है, डायग्राम पढ़ना, प्रिंसिपल और इनकी जो एप्लीकेशन के फॉर्मूलेज हैं जैसे कि इंटरनल रेजिस्टेंस निकालने का, ई एम एफ को कंपेयर करने का, तो वो सारे यहाँ पर आपको एक बार याद कर लेने हैं। Wheatstone bridge and slide wire bridge बहुत आसान है। व्हीटस्टोन ब्रिज में आपको P by Q is equal to R by S ही रटना है जब I G is equal to zero हो। डायग्राम देख लेना एक बार। स्लाइड वायर ब्रिज में भी कुछ ऐसा ही होगा, पी की जगह क्या बन जाएगा, एल बन जाएगा, नीचे हंड्रेड माइनस एल और यहाँ पे आर बाई एस। बस सिर्फ डायग्राम का खेल है अभी। सो इतना आसान चैप्टर है, बहुत बढ़िया आपके नंबर आ जाएंगे। बात करें मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म की, तो इसमें थोड़ा सा आपको ये चैप्टर मुश्किल लगता है, लेकिन अगर आपने फर्स्ट चैप्टर अच्छे से किया तो ये चैप्टर आपको मुश्किल नहीं लगना चाहिए। इसमें बायोट सेवर्ट्स लॉ और उसकी एप्लीकेशन आपको करनी है, एम्पियर सर्किटल लॉ और उसकी एप्लीकेशन को मैंने साथ में नहीं लिखा, अलग करके लिख दिया, सोलिनॉइड और टोरॉइड वाले, ठीक है। कई बार बच्चे क्या बोलते हैं, सर आपने तो यहीं पर लिख दिया, बहुत बड़ा टॉपिक था ये और आप तो हमारे साथ खेल गए। भाई ये अलग से इसलिए लिखा क्योंकि ये टॉपिक मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आते हैं पेपर में, पिछले दस सालों में सबसे ज़्यादा ये पेपर क्वेश्चन आए हैं। Force between two parallel current, इसमें आपको क्या कॉन्सेप्ट आ सकता है कि जब करंट सेम डायरेक्शन में तो फोर्स कैसी होगी, अट्रैक्टिव होगी। जब करंट अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो फोर्स कैसी होगी, फोर्स रिपल्सिव होगी, फोर्स रिपल्सिव होगी। गैल्वेनोमीटर एंड इट्स कन्वर्जन पे क्वेश्चन बनेगा, बिल्कुल बनेगा। आप लोगों को इसमें गैल्वेनोमीटर की थ्योरी आनी चाहिए। थ्योरी का मतलब जो डेरिवेशन का पार्ट होता है, ठीक है, restoring torque is equal to deforming torque वाला कॉन्सेप्ट। साथ में आपको सेंसिटिविटी पता होनी चाहिए, साथ में आपको इसकी कन्वर्जन कन्वर्जन करते हुए सिर्फ छोटे छोटे से स्टेप हैं, ये टॉपिक ज़्यादा बड़े नहीं हैं। सिर्फ अगर आप एक डेडिकेशन के साथ और एक कंसंट्रेशन के साथ अगर पढ़ोगे ना, तो टर्म फर्स्ट का जब एक बार सिलेबस कर लोगे और इन टॉपिक्स को देखोगे तो तुम्हें लगेगा कि ये टॉपिक्स तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये do or die topics हैं, मतलब करो और मरो वाले काम हैं, नॉट करो और मरो, इट्स करो या मरो वाले काम है। ओके, चलिए मैग्नेटिज्म एंड मैटर बहुत छोटा चैप्टर है, दो से तीन नंबर का ही पेपर में पूछा जाएगा। सो इसमें अर्थ मैग्नेटिज्म कर लेना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Bar magnet as a equivalent solenoid and magnetic dipole moment of a revolving electron. ये टॉपिक कहाँ से लिए गए हैं सर? ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ, जितने अभी तक मैंने चैप्टर्स बता दिए आप लोगों को। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की, तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आएगा लेंज लॉ के ऊपर। इसमें क्या होता है कि आपको एक सर्कल दिया, बोलेगा कि यहाँ से मैं एक मैग्नेट लेके आ रहा हूँ और इसको इसकी तरफ लेके जा रहा हूँ, तो बताओ इसके अंदर कैसा करंट बनेगा, या इसको मैं दूर लेके जा रहा हूँ तो बताओ भाई इसमें कैसा करंट बनेगा। मतलब करंट की डायरेक्शन आपको पूछेगा लूप के अंदर, सर्किट के अंदर, इस तरीके से। और self induction and mutual induction की डेफिनेशन आपको अच्छे से आनी चाहिए, और साथ में जो उनके पास फॉर्मूला होता है, जैसे कि phi is directly proportional I, phi is equal to L I, L is equal to phi by I, तो ये फॉर्मूलेज आपको याद होने चाहिए। सेल्फ एंड म्यूचुअल इंडक्टेंस आपको निकालनी है किसकी, सोलेनॉइड की। सेल्फ एंड म्यूचुअल इंडक्टेंस, ये इंडक्टेंस है भाई, क्या है ये, इंडक्टेंस है, not induction, it's inductance. Motional EMF बहुत बार क्वेश्चन आया। देखो कई बच्चे अभी क्या बोल रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं कि सर डेरिवेशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। मैं एक बार बोलता हूँ आप लोगों को कि भाई डेरिवेशन अगर आपको ज़्यादा मुश्किल लग रही है, जो बड़ी हैं, तो आप सिर्फ NCERT की डेरिवेशन कर लो, जो कॉम्पैक्ट होती हैं, छोटी होती हैं, कम चीज़ में ज़्यादा समझाया होता है, वहाँ से एक बार पढ़ना शुरू करो, सब कुछ आ जाएगा। एंड वन शॉट तो आप लोगों के लिए अपलोडेड है ऑलरेडी, एंड जल्दी से क्वेश्चंस भी मैं सीरीज जो है वो चलाने वाला हूँ।
अल्टरनेटिंग करंट, तो अल्टरनेटिंग करंट में आपको series LCR circuit most important है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आना चाहिए। और उसके बाद ये वेरी इंपॉर्टेंट है सीरीज रेजोनेंट सर्किट, मतलब सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, उसके बाद थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट ये है, मतलब उससे थोड़ा सा कम, ठीक है। पावर कंज्यूम्ड आपको आनी चाहिए, मतलब इसके साथ आपको पावर फैक्टर भी करना होगा। क्या करना होगा? Power factor. Transformer and AC generator में आपको प्रिंसिपल पूछे जा सकते हैं, डायग्राम तो बनवाने से रहा, या डायग्राम पेपर में आ जाएंगे, बोलेंगे कि कौन सा डायग्राम सही है या कहाँ पे किस तरह से वर्किंग हो रही है, थोड़ा सा आपको ये बताना होगा। रूट मीन स्क्वायर वैल्यू आपको करंट एंड वोल्टेज की याद होनी चाहिए, फॉर्मूला ही कर लेना, इतनी बड़ी डेरिवेशन नहीं आएगी, बट फॉर्मूला अच्छे से कर लेना। देखो जो बड़ी बड़ी डेरिवेशंस हैं, जो बड़ी बड़ी डेरिवेशंस हैं उनके कुछ कुछ मेन स्टेप होते हैं, वो आपको याद करने चाहिए। फॉर्मूला आपको लास्ट में याद कर लेना चाहिए कि क्या होगा भाई। सो मेरे ख्याल से तो कोई दिक्कत परेशानी नहीं आने वाली, ठीक है। सो ये थे अभी के आपके यहाँ तक के सात चैप्टर हमने किए टर्म फर्स्ट एग्ज़ाम के लिए। एंड इसकी जो पीडीएफ है आपको Telegram Channel पे मिल जाएगी। Telegram Channel का लिंक आपको description box and chat box दोनों में मिल जाएगा, ठीक है। सो अगर आप हार्ड वर्क करते हो और एक ड्रीम आपके पास है और पूरी डेडिकेशन के साथ अगर आप हार्ड वर्क करते हो तो सक्सेस आपके कदम चूमेगी आके। ओके, सो मतलब कई बच्चे ये सोचते हैं कि सर ने मुझे क्वेश्चन बताए थे, सर ने मुझे टॉपिक बताए थे और ये पेपर में हुए नहीं मेरे से। भाई तुमने कितनी मेहनत की है, ठीक है, तुम अपने अंदर झांक के देखना पहले, ठीक है। आप लोगों की हेल्प के लिए ये वीडियोस बनाई जाती हैं एंड कई कलाकार होंगे जो अभी आएंगे, सर इस तरह की वीडियोस मत बनाया करो, हम डीमोटिवेट होते हैं। भाई इसमें डीमोटिवेट होने की कौन सी बात है, तुमने अगर पूरा सिलेबस कर रखा है तो मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि ये वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट करना बहुत ज़रूरी है, मतलब ये वाले टॉपिक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कहीं तुमने छोड़े तो नहीं है, तो इसमें तो डीमोटिवेट होने की बात नहीं है, ठीक है। सो ये सारे के सारे जो, अ, पीडीएफ है इन चैप्टर की, ये सारी की सारी आपको मिल जाएगी Telegram Channel पर एंड Telegram Channel का लिंक आप सबको description box and chat box में मिल जाएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई, अगर पसंद आई है तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करिएगा एंड चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। So bye bye, take care.